Hi friends and welcome back to another video और आज हम बात करने वाले हैं MIU 11 के new hidden features के बारे में तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं अभी कुछ दिनों से MIU 11 के new updates आ रहे हैं चाहे वह 11.0.8.0 हो या फिर 6.0 हो तो उनके अंदर हमें काफी सारे नए features मिले हैं और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को like भी करना है चलिए इस वीडियो को शुरू करें तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह मेरे पास Redmi Note 7 Pro और आप इन features को किसी भी phone के अंदर use कर सकते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो वीडियो को like करके जाना और अब बात करते हैं features के बार में सबसे पहला जैसे ही आप देखें हमारे phone के अंदर काफी सारी animations होती है आप सभी लोग देखें कोई भी आप अगर app open करते हैं या फिर कोई भी function open करते हैं तो animations काफी सारी होती है इसकी वएसे कभी कबार phone slow भी चलता और battery draining भी होती है तो हम इनको पूरी तरह से बंद कर सकते हैं बहुती सिंपल है आप सभी लोग सबसे पहले अपने phone के settings में जाना है यहां पर जाने के बाद आपको additional settings के अंदर जाना है और इसके अंदर आपको accessibility के अंदर जाना है यहां पर आपको नीचे की तरफ एक option मिलेगा जो कि आप देखेंगा रिमूव animation का तो यह आता है accessibility में इसको आपको on करना है उसके बाद आप देखेंगे phone की जो animations है वो पूरी तरह से मैंने बंद कर दी है अब आप देखें ऐसा लग रहा है phone के अंदर कोई भी animation नहीं है और phone काफी जाधा fast आपको लगेगा इसके बाद बात करते हैं हमारे जो अगला feature है वो भी feature आपके काफी आदा काम में आएगा जो भी लोग gaming करते हैं अपने phone के अंदर जैसे कि PUBG हो गया या फिर कोई भी आप free fire कुछ भी अपने phone के अंदर game खेलते है तो फोन में पूर फोन की जो है बहुत जादा हालत खराब हो जाते गेम खेलते हैं वक्त हीटिंग होती है या फिर टच रिस्पॉंस कभी कबार चला या आता है तो इसके लिए आपको एक सेटिंग बताता हूँ टच एफ वो काफी जादा enhance हो जाएगी audio बढ़ जाएगी तो अभी आपको इसको यहाँ पर on कर लेना है जब आप इसको on करते हैं तो जो gaming आपकी जो फोन के अप जो आप gaming करेंगे तो उसमें आपको काफी यहाँदा difference देखने को मिलेगा क्योंकि यह सारी चीज़े आपक फीचर की तो next फीचर थोड़ा से security का है जैसे कि आप lock screen के अंदर देखते हैं तो हमारे phone के lock screen में हमारे जो notification पैनल है वो इस तरह से on हो जाता है और कई लोग इसको बंद करना नहीं जानते हैं अब इसके अंदर hotspot भी होता है Wi-Fi भी होता कोई भी आपका phone पीछे से बाद यहां पर notification पर जाईए फिर आपको lock screen notification पर जाना है और यहां पर जाने के बाद आपको दिख जाएगा open notification said on lock screen तो यह on है अभी देख लीजे on है यहां पर इसको अभी आपको off करना है simply आप इसको off कर दीजे फिर आप चाहें तो format को भी चूस कर सकते हैं कई लोग आपका phone आपके पीछे से नहीं वो आपका status bar on कर पाएगा नहीं hotspot खोल पाएगा तो security के उससे देखा जाए तो काफी बड़िया यह भी feature है इसके बाद दोस्तों जो next feature है जैसे कि आप देखें मेरे जो toggles है उसके अंदर मैंने WhatsApp को add कर रखा है YouTube को भी add कर रखा और यह यह यहाँ पर आपको tap करना है इसमें website folder या फिर आपको कोई app चाहिए अपने status bar के अंदर तो वह आप add कर सकते हैं तो जैसे कि मेरे phone के जितने भी apps है यह मुझे show कर रहा है कोई भी app जैसे कि WhatsApp, Facebook, Instagram या कुछ भी उसके हैसाब से आपको यहाँ पर icon मिल जाएंगे जो कि आप custom icon यूज कर सकते हैं, advance edit कर सकते हैं, size इसका छोटा बड़ा कर सकते हैं, पूरा करने के बाद right पे click करिए और click करने के बाद आपको toggles में जाना है, edit के अंदर जाना है और यहाँ पर नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा tiles 1 का, तो इसको आपको drag करके ऊपर लाना है, इस तरह स दोस्तों हम जो अपने phone के अंदर कुछ extra toggles को add कर सकते हैं, जो भी आपके personal हो, जो भी आपका काम का हो, वो आप अपने phone में add कर सकते हैं, तो यह तो दोस्तों कुछ hidden features and I hope कि आपको यह पसंद आए होंगे, अगर पसंद आए हैं तो वीडियो को like करके जाना और अगर आप चैनल पर first time आए हैं तो इसको subscribe भी कर सकते हैं, मैं मिलता हूँ अपसे next वीडियो में तब तक के लिए thanks for watching